होरर, जब मैं ये वर्ट बोलता हूँ तब आपके मन में क्या आता है भूत, प्रेत, हाउंटेड हाउसेज या फिर किसी साइंस प्रेक्शन, मूबील का क्रियेचर बट आपको पता है आज तक पूरे हिस्ट्री में दुनिया का सबसे होड़िफिक चीज़ क्या है हेलो फ्रेंट, स्वागत है आपका मेरे चैनल सिक्स साइंस नेटवर्क में एक ऐसी होड़िफिक स्टोरी है जिसे दुनिया आज भी याद करती है तो दुनिया के रॉंटे खरे हो जाते है दा चर्णोबिल इंसिटेंट इस दुनिया में हर एक जीब, हर एक ऐलिमेंट, हर एक प्लानेट इंटार मैटर से बनाए परमानों से हर एक एटम में इनर्जी होता है उस एटम में इनर्जी बहुत ही जादे incredible amount of content करता है और उस इनर्जी को identify करके इंसान ने atomic energy को discover किया और उसे यूज करना सुरू कर दिया कुछ बुरे करमों के लिए तो कुछ useful कामों के लिए useful के category में आता है nuclear power plant जिसे atomic power plant भी कहा जाता है एक atomic power plant में बहुत सारे reactor होते है और उस reactor के अंदर atom की energy यानि की atomic energy का यूज करके heat produce किया जाता और फिर उसी heat की मदद से एक बहुती बरा टरवाइन को घुमा के उससे बिजली produce किया जाता है जहां भी nuclear energy से related चीजे होती है वहाँ पे एक ऐसा danger मौजूद होता जो कि invisible के साथ बहुती जादे dangerous होता है जिसको हम लोग radiation कहते है इसलिए हर एक nuclear power plant में safety system होता है वरकर्स के लिए special कपड़े होते हैं और सारे necessary precaution मौजबूत होते हैं nuclear power plant में काफी precaution के बाद भी कभी कभी हाथ से हो जाते हैं बात है 26 अप्रेल 1986 टाइम सुबह के एक बच कर 23 मिनट location चरनोबी यूक्रेयन जिस जगह पर ये डाइशर हुआ उसके सामने ही एक बड़ा सहर था प्रिपियत नाम का वो एक बहुती फेमस सहर था वहां लोग खुसी खुसी रहते थे कड़ी 50,000 लोग उस सहर में रहते थे बढ़ 26 अप्रेल 1986 के उस रात को सब कुछ बदल गया सिर्फ चर्णोबिल के लिए ही नहीं बलकी पूरी दुनिया के लिए प्रिपियस सहर में रहने वाले लोगों को अचानक से एक बहुती तेज लाइट दिखी बहुती जादे चमकती हुई लाइट जो की आसमान की और जाड़े थी लोगों को लगा ये नॉर्मल सा फैक्टरी में आग लगने वाला इंसिडेंट होगा और उस एडिया के सारे लोग उस इंसिडेंट को एक ब्रीच पे खड़े होकर देखने लगे बच्चे, बुढ़े, जबान और सब कोई सब वहाँ पे यही बात डिसकस कर रहे थे, आखिर वहाँ पे हुआ क्या इस बास से अंजान की रेडियो एक्टिव कने उनके सरीर को चीरते हुआ उनके बड़ी के अंदर सेल्स में कैंसर पैदा कर रहे थी वो बलास्ट इतना पावरफूल था, वो कुछ ही सकेंट्स में चर्णोबिल और उसके आसपास के पूरे सहर में रेडियो एक्टिव डेस्ट को फैला दिया स्रिप पास के सहरों और इलाकों में ही नए, बल्कि जहां पे प्लान था उसके 30 किलोमेटर के रेडियस के अंदर वो डेंजरस इन्विजिवर रेडियो एक्टिव पार्टिकल्स फैल गया और यह सब हुआ था एक गलती के चलते, कुछ दिर पहले उसी रात को चर्णोबिल के साइंटिस्ट उस निकुलर पावर प्लान्ट के अंदर सैप्टी टेस्ट कर रहे थे इस घटना को आप गलती भी कह सकते या फिर लापरवाई भी, क्योंकि एना टॉलिड डैब लॉब उस रात उस टेस्टिंग वर्ड को सुपरवाज कर रहे थे वो कुछ इंपोर्टेंट प्रोटोकॉल को फोलो नहीं किये थे नुकलियर पावर प्लांट में कुछ भी करने के लिए एक हार्ड कोर सेट अफ रूल्स होते है उन्हीं रूल्स को उन्होंने नजर अंदाज कर दिया फिर उसी गलती के चलते अचानक से उस रियक्टर का पावर बढ़ने लगा अचानक से हेवी पावर शबरेज होने लगा नुकलियर प्लांट के अंदर जो फियल रोट्स होते है जो कि मैन प्रोसेस के दौरान गरम हो जाते है वो बहुत ही जादे गरम हो गया इवेंचियोली सांटिस्ट ने जल्दी से उसको पानी में डालकर ठंडा करना चाया बट वो फियल रोट्स इतने गरम हो चुके कि पूड़ा का पूड़ा पानी का टेंग एक सकेंड में भाब बनकर उड़ गया स्टीम और हीट का एक immense बिल्डप बन गया फाइनली वो फोर्थ नुकिलर रियक्टर एक्सप्लोड कर गया और उस रियक्टर का जो मेंट पार्ट था कोड़ वो एतनी तेजी से ब्लास्ट हुआ वो एक्सप्लोड होने के बाद आट टर्न रेडियो एक्टिव पार्टिकल्स को हवा में रिलीज कर दिया उस रेडियो एक्टिव क्लाउड की जो टॉक्सिसिटी थी जो जहडिला पन था वो जपान के हिरोशीमा इंसिडेंट से लगभग 400 गुना जादे थी सिर्फ इस निकुलर पाबर प्लांट के फटने के चलते चर्णोबील के सबसे नियरे सिटी प्रिपयत में इस इंसिडेंट के बाद वहां के सभी लोगों को सहर छोड़ना पड़ा और प्रिपयत नामक ये सहर आज भी पूरी तरह से खाली है गूगल पे जाकर अगर आप प्रिपयत सहर का पपूलेशन देखेंगे तो वहां पे जीरो दिखाएगा वहां पे बहुत ऐसी चीज जो कि सालों से अंटेजड है ऐसा मानों की जमा हुआ है एक फ्रोजन जगह की तरह उन फैमिलीज की यादों में जो कभी यहां पे हसते खेलते रहती थी और आज भी यह चीज जो रेडियो एक्टिव है वहां के एक होस्पिटल में बहुत सारे फायरफाइटर्स के कपड़े रखे हुए जो कि अभी आज के दिन भी रेडियो एक्टिव है मिल्स आपको अगर टच करेंगे तो आपके सरीर में का सेल्स डैमेज होना शुरू हो जाएगा और आप उस कैंसर से पिरित हो जाएगे यह वही फायरफाइटर्स के कपड़े हैं जो कि चर्णोबिल पावर प्लांट के अंदर गए थे वहां पे आग को बुझे और आपकोस उसमें से कई फायरफाइटर्स कैंसर से तो कई रेडियेशन सिकनेस से मारे गए कितनी अजीब चीज है ना यह रेडियेशन नहीं दिखती है और नहीं महसूस होती है बट अंदर ही अंदर चीजों को मारने लगती है अगर आज की बात करे इतने साल बीत गए पर उस जगह पर पूरी तरह से रेडियेशन खत्म नहीं हुआ अभी के टाइम में उस चर्णोबिल के पावर प्लांट के चारो तरफ एक सारकोफेगस बना दिया गया सारकोफेगस के है तो एक ऐसा स्फेर जो की डेंजरेस रेडियेशन के लीकेज को डोकेगा अब तो ये थी दुन्या की सबसे होस्ट घटना की कहानी जिसको अगले साल 20 हजार सालों तक इनसान को भोगतना पड़ेगा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो लाइक सेर और सबस्क्राइब करना ना भूले थैंक्स पर वाचिंग मैं वीडियो थैंक्स